Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ के करंट अफेयर्स से संबंधित और जीके से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो Cg vyapam में प्रीवियस इसमें पूछे गए हैं, और ऐसे संभावित क्वेश्चन भी पूछेंगे जो आगामी मंडी इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर के काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है। तो इस वीडियो का आप अंत तक देखिएगा। प्लीज़ यदि आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि हमारा इसी प्रकार से मनोबल बढ़ा रहे और आप सभी के लिए इसी प्रकार के नए नए वीडियो हम बनाकर लाते रहें। और हमारे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया हुआ है प्लेलिस्ट का। प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, इससे पहले बारह वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं। Cg vyapam में जितने भी छत्तीसगढ के आज तक क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों को आपको देखने को मिलेगा, और इसके साथ ही करंट अफेयर्स और संविधान की भी प्लेलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम बात करते हैं आज का क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से किसके साथ छत्तीसगढ के परसराम सोनी जी का नाम जोड़ा जाता है? तो परसराम सोनी जी का जो क्रांतिकारी थे वे छत्तीसगढ के आधुनिक भारत के सॉरी आधुनिक छत्तीसगढ के इतिहास में उनका नाम बड़े गौरव के साथ लिया जाता है। और परसराम सोनी जी का क्या महत्वपूर्ण कार्य थे, इसे आप आपको ऑप्शन दिए गए हैं जो कि Cg vyapam में और लोक सेवा आयोग में यह क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है परसराम सोनी जी से, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। पांच ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन है इसलिए इसे पांच ऑप्शन है। अब जो क्वेश्चन आता है वह चार जो है ऑप्शन का आता है, तो आपको इसमें देखना है कि कौन सा क्वेश्चन अरे कौन सा ऑप्शन सही है। चलिए मैं इसका राइट आंसर बताता हूँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा सही विकल्प सही है इसमें, यानी कि परसराम सोनी जो थे वे क्या थे, रिवाल्टर बनाने के लिए तथा नेपाम बम तथा अग्नि बम बनाने के लिए, बुलेट एवं गोलियों बनाने के लिए तथा धुआं फैलाने वाले बम बनाने के लिए, यानी कि सभी प्रकार के जो बम और रिवाल्टर बनाने के कार्य में परसराम सोनी जी लगे हुए थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पुष्प की अभिलाषा कविता छत्तीसगढ के किस जेल में लिखी गई थी? इसका राइट आंसर बताना है कि छत्तीसगढ की पुष्प की अभिलाषा जिन्होंने माखनलाल चतुर्वेदी जी का यह रचित है और यह किस जेल में उन्होंने लिखा था? तो उन्नीस सौ इक्कीस के लगभग उन्होंने बिलासपुर जेल में जब बंद किया गया था तो उन्होंने पुष्प की अभिलाषा नामक एक कविता लिखा था, जो कि छत्तीसगढ के क्रांतिकारियों में महत्वपूर्ण क्रांतिकारी फैलाने का कार्य किया था। तो इस प्रकार से यह प्रीवियस ईयर्स में भी क्वेश्चन पूछा गया और बार बार क्वेश्चन को घुमाकर पूछा जाता है। वीडियो का आप प्लीज अंत तक देखिएगा, पूरा वीडियो आप देखेंगे तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रख्यात स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सुंदरलाल शर्मा के पिता का नाम क्या था? कई बार एग्जाम पूछ लिया जाता है कि सुंदरलाल शर्मा जी कहाँ के रहने वाले थे। इस बार पूछा था कि सुंदरलाल शर्मा के पिता का नाम क्या था, तो उनका नाम था जियालाल त्रिपाठी। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि जियालाल त्रिपाठी उनका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन है, मंटोरा बाई, मुटकी बाई, फुटेनिया बाई, केजा बाई को उनके स्वतंत्रता आंदोलन के किस कार्य हेतु जेल में रखा गया था? इस प्रकार से विदेशी सामान की बिक्री के दौरान धरना दिया गया था इनके द्वारा। छत्तीसगढ़ के क्रांतिकारी में महत्वपूर्ण इनका नाम लिया जाता है। जब क्रांतिकारी सम्मेलन हो रहा था तो उनके द्वारा विदेशी सामान की बिक्री के दौरान उन्होंने धर्म धरना दिया था। आप लोग ऐसे याद रख सकते हैं कि जो भी बाई जैसे कि मन मंटोरा, मुटकी, फुटेनिया बाई, इस प्रकार से जो भी हैं वे जो हैं विदेशी सामान की बिक्री के दौरान धरना दिया था, जिसके कारण उन्हें जेल में रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र संघर्ष के दौरान राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर बताना है कि स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना किसने किया था? ठाकुर प्यारेलाल, बलदेव प्रसाद मिश्र, ठाकुर पन्नालाल सिंह या बंसीलाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी विकल्प सही हैं। यानी स्वतंत्रता जब आंदोलन हो रहा था उस समय छत्तीसगढ़ में ठाकुर प्यारेलाल सिंह, बलदेव प्रसाद मिश्र, ठाकुर पन्नालाल सिंह तथा बंसीलाल ने स्वतंत्रता समय राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की, जिनमें क्रांतिकारी चीज़ों के बारे में महत्वपूर्ण रूप से जानकारी दी जाता था और किस प्रकार से कार्य को अंजाम देना है, इस प्रकार की चीज़ें भी वहाँ पर चलता था। नेक्स्ट है, 1920 में राजनांदगांव में सैंतीस दिनों तक मिल में हड़ताल हुआ था, इसका नेतृत्व किसने किया था? वर्ष जो है 1920 में राजनांदगांव में सैंतीस दिनों तक एक मिल हड़ताल हुआ, इसका नेतृत्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने किया था। चूँकि वो ऑप्शन में नहीं दिया है इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो 1920 में राजनांदगांव में सैंतीस दिनों तक मिल हड़ताल चला था, जिसके नेतृत्वकर्ता ठाकुर प्यारेलाल सिंह थे और भारत के इतिहास में सबसे अधिक दिनों तक चलने वाला मजदूर हड़ताल के नाम से भी जाना जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से कलचुरी राजा ने पहली बार सोने के सिक्के छत्तीसगढ़ में चलाए थे? इसका राइट आंसर बताना है कि कौन से कलचुरी राजा थे जो पहली बार सोने के सिक्के छत्तीसगढ़ में चलाए थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा जाजल देव प्रथम। जाजल देव प्रथम जो थे उन्होंने ही पहली बार सोने के सिक्के छत्तीसगढ़ में चलवाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कहा जाता है कि छत्तीसगढ़ में पाए गए पुरातत्व सिक्के ईसा पूर्व दूसरे सदी से संबंधित है, इन मूल्यवान सिक्कों का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आहत मुद्रा या पंच जो है मार्क मुद्रा के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि छत्तीसगढ़ में पाए गए पुरातत्व जो सिक्के हैं ईसा पूर्व दूसरी सदी से संबंधित हैं, तो मूल्यवान सिक्कों से क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आहत मुद्रा और पंच मार्क मुद्रा मिला हुआ था, जो छत्तीसगढ़ के पुरातत्व सिक्के के रूप में जाना जाता है। तो इसी प्रकार से टॉपिक वाइज हम सभी सिलेबस को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इसी प्रकार के नए नए वीडियो आपको देखने को मिलेगा जो काफ़ी एग्जाम की दृष्टि से यूजफुल होगा। नेक्स्ट ग्राम पंचायत से क्वेश्चन देखने को मिलता है, दो तीन क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में मिल जाता है। इसके राइट आंसर की हम बात करेंगे।
ग्राम पंचायत की अवधि की गणना निर्धारित होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब ग्राम पंचायत का गठन होता है उसका जो है अवधि की गणना पाँच वर्ष होती है, तो पाँच वर्ष का गणना जो है किस तिथि से उन्हें निर्धारित किया जाता है ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्राम पंचायत के प्रथम सम्मेलन। जब ग्राम पंचायत में प्रथम क्या होता है, सम्मेलन होता है, उस तिथि से ही ग्राम पंचायत की अवधि की गणना होता है और उसके उपरांत पाँच वर्ष में पुनः फिर चुनाव होता है। नेक्स्ट है, सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के विषय में क्या सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर बताना है कि सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव जब जारी किया जाता है तो उसमें क्या सही नहीं है। तो इसका देखिए हम पॉइंट वाइज देखते हैं। इसका राइट आंसर हो जाए ग्राम पंचायत के प्रथम सम्मेलन की तिथि से एक वर्ष के भीतर अविश्वास प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। ये कथन क्या है, गलत है, क्योंकि ग्राम पंचायत का प्रथम सम्मेलन की तिथि से एक वर्ष के भीतर कोई भी अविश्वास प्रस्ताव पेश नहीं किया जा सकता है। दूसरा कथन है, यह उपस्थित तथा मतदान करने वाले सदस्यों के तीन चौथाई बहुमत से पारित होना चाहिए। ये कथन बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कुल सदस्यों के दो तिहाई से अधिक सदस्यों द्वारा पारित होना चाहिए। ये भी कथन क्या है, सही है। दूसरा है, यह कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए। तो ये कथन क्या है, चौथा कथन क्या है, गलत है। चलिए नेक्स्ट है, सरपंच अविश्वास प्रस्ताव के विरुद्ध कलेक्टर के समक्ष अपील कर सकता है। यह कथन बिल्कुल सही और राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरपंच अविश्वास प्रस्ताव के विरुद्ध पंद्रह दिन के भीतर अपील कर सकता है। यह कथन क्या है, गलत है। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि सही क्या नहीं है, तो इसमें राइट हो जाएगा वन, फोर और सिक्स, इसमें क्या है, सही नहीं है। तो इस प्रकार से आपको डिटेल में पढ़ने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए है, सरपंच के प्रत्यावर्तन के विषय में निम्न में से क्या सही नहीं है। प्रत्यावर्तन का मतलब हटाने के विषय में पूछा गया है कि क्या सही है। इसमें से इतने ऑप्शन दिए गए हैं, सात ऑप्शन आपके पास है और पूछा गया है कि क्या सही है। तो इसका राइट आंसर बताना है कि क्या सही है सरपंच के प्रत्यावर्तन के संबंध में। निम्न में से सभी को अच्छे से आप पढ़ लीजिए, इसका राइट आंसर हम बता रहे हैं। सरपंच को कार्यकाल के दौरान प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, ये कथन क्या है, सही है। यदि सरपंच को क्या है, कार्यकाल के दौरान क्या है, प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, कथन क्या है, सही है। नेक्स्ट कथन की ओर हम चलते हैं। नेक्स्ट है कि सरपंच को कार्यकाल के आधे समय के पूर्व प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, तो कथन दूसरा कथन क्या है, गलत है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरपंच को कार्यकाल के आधे समय के बाद प्रत्यावर्तित किया जा सकता है। सरपंच को कार्यकाल के आधे समय के बाद, आधे समय के बाद प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, ये कथन क्या है, तीसरा कथन सही है। यहाँ पर लिखा था कि पूर्व प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, ये गलत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यावर्तित करने के आवेदन पर ग्राम सभा के एक बटे तीन सदस्यों का हस्ताक्षर होना आवश्यक है। यदि किसी सरपंच को अगर हम प्रत्यावर्तित करना होता है तो उनके आवेदन पर एक बटे तीन सदस्यों का हस्ताक्षर होना सही है। एक कथन क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्राम सभा दो तिहाई बहुमत से गुप्त मतदान द्वारा सरपंच को प्रत्यावर्तित कर सकती है, तो यह कथन पांचवा कथन क्या है, गलत है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि सरपंच उक्त प्रत्यावर्तन के विरुद्ध कलेक्टर के समक्ष याचिका पेश कर सकता है, ये कथन क्या है, सही माना जाएगा, सही है। ग्राम पंचायत के सदस्य लिखित अभ्यावेदन द्वारा सरपंच को प्रत्यावर्तित कर सकते हैं, यह भी कथन गलत है, ऐसा कोई बात नहीं है। तो इस प्रकार से ई नंबर इसका राइट आंसर होगा, यानी कि सरपंच को कार्यकाल के दौरान प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, सरपंच को कार्यकाल के आधे समय के बाद प्रत्यावर्तित किया जा सकता है। और इसमें चौथा था कि प्रत्यावर्तित करने पर आवेदन के ग्राम सभा देना पड़ेगा और उसके बाद एक तिहाई सदस्यों का हस्ताक्षर होना चाहिए। और उसके बाद यह है कि सरपंच उक्त प्रत्यावर्तन के विरुद्ध जो है कलेक्टर के पास याचिका पेश कर सकता है। तो इस प्रकार से सरपंच से संबंधित दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जनपद पंचायत के संगठन के विषय में सही क्या है। जनपद पंचायत का जो संगठन यानी कि गठन के विषय में क्या सही है, उसका गठन कैसे होगा, तो निर्वाचन क्षेत्रों से निर्वाचित सदस्य द्वारा। तो जनपद पंचायत के गठन के विषय में क्या सही है, पहला कथन इसमें सही है कि निर्वाचन सदस्यों से निर्वाचित होना चाहिए। इसमें नेक्स्ट है कि राज्य विधानसभा के समस्त ऐसे सदस्य जो ऐसे निर्वाचन क्षेत्रों से जो पूर्णतः या अंशतः खंड के भीतर पड़ते हैं निर्वाचित होंगे, तो इसका भी राइट आंसर क्या होगा, ये भी कथन क्या है, सही है। नेक्स्ट है तीसरा कथन कि राज्य विधानसभा का ऐसा सदस्य जिसका निर्वाचन क्षेत्र उस खंड के नगरीय क्षेत्र में पड़ता हो, तो यह तीसरा जो है इसका राइट आंसर क्या होगा, एक गलत कथन है, ऐसी बात नहीं है। जनपद पंचायत जो है, ठीक है, जनपद पंचायत क्षेत्र के समस्त ग्राम पंचायतों के सरपंच, ये भी कथन क्या है, नहीं है। जनपद पंचायत क्षेत्र में स्थित समस्त ग्राम पंचायतों के 20% सरपंच इसमें क्या होगा, भाग लेगा गठन में, ये कथन क्या है, सही है। छठा कथन भी सही है कि जनपद पंचायत क्षेत्र में स्थित लोकसभा राज्यसभा के सदस्य होंगे उनके गठन में, तो बिल्कुल गलत। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि एक दो और क्या होता है पाँच, इसमें कथन सही है जो जनपद पंचायत के संगठन के लिए जरूरी होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है निम्न में से सही क्या है, इसमें भी आपको देखिए बताना है निम्न में से सही क्या हो सकता है, जिसमें हम बात कर सकते हैं कि 20% सरपंच एक वर्ष के लिए जनपद पंचायत के पदेन सदस्य होंगे, तो यह कथन क्या है, सही कथन है। इसका राइट आंसर हम बता रहे हैं, इसका राइट आंसर होगा कि 20% जो सरपंच होते हैं वो एक वर्ष के लिए जनपद पंचायत के पदेन सदस्य के रूप में नियुक्त किया जाता है। कथन क्या है, सही है। दूसरा कथन है कि जनपद पंचायतों के 20% अध्यक्ष जिला पंचायत के पदेन सदस्य होते हैं, ऐसा बात नहीं है, ये गलत कथन है। नेक्स्ट है जनपद पंचायतों के अध्यक्ष जिला पंचायत की स्थायी समितियों के पदस्य पदेन सदस्य होते हैं, तो ये भी कथन क्या है, गलत है। नेक्स्ट है राज्यसभा के लिए उस जिले से निर्वाचित सदस्य जो है, निर्वाचित समस्त सदस्य जिला पंचायत के पदेन सदस्य होते हैं, तो ये भी कथन क्या है, गलत है।
नेक्स्ट है, राज्य विधानसभा के लिए उस जिले के निर्वाचित समस्त ग्रामीण क्षेत्रों के विधायक जिला पंचायत के पदस्थ सदस्य होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये कथन सही है। जनपद पंचायतों के अध्यक्ष जिला पंचायत के पदस्थ सदस्य होते हैं, यह भी कथन क्या है? सही है। इस प्रकार से एक, पाँच और छः इसका राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से आप मिला लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष को पदमुक्त करने के विषय में सही क्या है? इसे बताना है कि यह महत्वपूर्ण जवाब हो सकता है कि नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष को पदमुक्त करने के विषय में सही क्या है। चलिए हम बात करते हैं, जब परिषद को एक तिहाई निर्वाचित पार्षद हस्ताक्षरित जो है हस्ताक्षरित अध्यक्षता करे तो परिषद की बैठक बुलाई जा सकती है। तो यह कथन क्या है? गलत है। पहला कथन गलत है। दूसरा कथन पढ़ते हैं, जब परिषद के एक बटे छः निर्वाचित पार्षद हस्ताक्षरित जो है अध्यक्ष जो अपेक्षा करे तो परिषद की बैठक बुलाई जा सकती है। यह सही है कि यहाँ पर एक बटे छः होना चाहिए परिषद में, तभी जो है नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष को जो है अध्यक्षता को जारी किया जा सकता है। तो दूसरा कथन सही है इसमें। तीसरा कथन बताता है कि ऐसी बैठकों की अध्यक्षता कलेक्टर या प्रथम श्रेणी के अधिकारी द्वारा किया जाएगा, यह कथन सही है। ऐसी बैठक की अध्यक्षता परिषद का अध्यक्ष करेगा। चौथा कथन गलत है, क्योंकि ऐसी बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? कलेक्टर या प्रथम श्रेणी अधिकारी के द्वारा ही किया जाएगा। प्रस्ताव परिषद के उपस्थित और मतदान करने वाले दो तिहाई निर्वाचन सदस्यों और कुल निर्वाचित पार्षदों के आधे से अधिक सदस्यों को पारित होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा ये पांचवा कथन क्या है? सही है। यदि प्रस्ताव लाया गया है तो उस प्रस्ताव में यदि उपाध्यक्ष को हटाना है तो दो तिहाई निर्वाचित सदस्यों को और कुल निर्वाचित पार्षदों के आधे से अधिक सदस्यों द्वारा पारित होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रस्ताव जो है परिषद के दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए, गलत है। नेक्स्ट है, प्रस्ताव केवल परिषद के अध्यक्ष द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है, यह कथन क्या है? यह भी कथन गलत है। नेक्स्ट कथन है, कथन है कि प्रस्ताव केवल निर्वाचित पार्षद द्वारा ही प्रस्तुत किया जा सकता है, तो यह कथन क्या है? सही है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं कि नगर पालिका जो नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष जो हैं उनको पदमुक्त करने के विषय में क्या क्या कार्य करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय सांसद और विधायक निम्न में से किस निकाय के सदस्य होते हैं? इसका राइट आंसर बताना है। तो स्थानीय सांसद और विधायक जो होते हैं वह जिला परिषद निकाय के सदस्य होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा जिला परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद त्रिस्तरीय पंचायती राज का प्रावधान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी होता है, जिसके अंतर्गत त्रिस्तरीय पंचायती राज का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जगह महानदी का उद्गम स्थल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महानदी का उद्गम स्थल जो है सिहावा फरसिया, जो धमतरी जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, जस गीत क्या है? इसका राइट आंसर बताना है। जस गीत क्या है? देवी पूजन गीत के रूप में हम जानते हैं जस गीत को देवी पूजन गीत कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरा गौरी गीत कब गाया जाता है? तो सभी लोग जानते होंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, दीपावली के अवसर पर गाया जाता है। वेरियर एल्विन ने किस नृत्य को संसार का सबसे सुंदर नृत्य कहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माडिया का जो एवाल नोर नृत्य है उसे वेरियर जो है उन्होंने माडिया नृत्य जी है, वेरियर एल्विन ने माडिया नृत्य को संसार का सबसे सुंदर नृत्य कहा है। सुदामा चरित्र के रचयिता कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोपाल चंद्र, सुदामा चरित्र के रचयिता माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के बस्तर प्रभाग की अनुसूचित जनजाति कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अबुझमाड़िया। अबुझमाड़िया जो है वह छत्तीसगढ़ के जो है अनुसूचित जनजाति के बस्तर प्रभाग के अंतर्गत आते हैं। निम्नलिखित में चिवड़ा बनाने का अनुसूचित जनजाति वाला कार्य कौन करता है? चिवड़ा बनाने का कार्य जो करता है वह राइट आंसर हो जाएगा हलवा जनजाति। हलवा जनजाति के द्वारा चिवड़ा या पोहा बनाने का कार्य किया जाता है। प्लीज इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। जोगी मारा गुफा किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जोगी मारा गुफा जो है शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है, जो कि इस ऑप्शन में दिया है, इसलिए इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं होगा। शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ी उपन्यास मोगरा के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर सभी लोग जानते होंगे, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, शिव शंकर शुक्ल। उपन्यास मोगरा के रचनाकार हैं शिव शंकर शुक्ल। छत्तीसगढ़ के किस मुख्य खनिज का अखिल भारतीय स्तर पर खनिज उत्पादन में सबसे अधिक योगदान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टीन का। टीन का उत्पादन जो है छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक किया जाता है पूरे भारतीय वर्ष में। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य में वर्ष 2017-18 के लिए मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रति क्विंटल पर जारी किया गया था। यह करंट अफेयर्स का है, इसी प्रकार से इस वर्ष का भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में सूखा प्रभावित जिलों के लिए रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत जो है अब रोजगार कितने दिया जाता है? तो 200 दिन देने का लक्ष्य रखा गया है। तो इस प्रकार की चीज़ें भी चल रही हैं। और इसी प्रकार के नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE पर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको PDF अवेलेबल होगा और भी करंट अफेयर से समस्त सूचनाएं आपको वहां पर प्राप्त होगी। इसी प्रकार के नई सूचनाओं के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।